आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है मेरे YouTube चैनल tejpal jadibuti gyan में। साथियों, आज हम आपका परिचय एक बहुत बड़े विशालकाय वृक्ष से कराने जा रहे हैं। ये आप जो देख रहे हैं, ये एक नहीं, दो नहीं, सौ नहीं, बल्कि हजारों साल तक जीने वाला वृक्ष है, जिसको हमारी तरफ बरगद या बट कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये पीढ़ी दर पीढ़ी लगातार चलता ही रहता है। जिस तरह से हमारी आपकी जो पीढ़ियां हैं वो चली आ रही है और आगे भी चलती रहेगी। कहा जा सकता है कि मनुष्य की तो वंशावली नष्ट हो जाती है, लेकिन इस वट वृक्ष की इसकी वंशावली कभी नष्ट नहीं होती, क्योंकि ये आगे के लिए इसकी जो जटाएं होती हैं, ये लटकती हुई इस बट वृक्ष की वो आगे जैसे ही ज़मीन में घुसती हैं और उसके बाद में फिर इसको नई ऊर्जा, नई ताकत मिलनी शुरू हो जाती है। ये आप देखिए, एक ही पेड़ है और ये सब तरफ से देखो कितना विशालकाय वृक्ष है। ये ऐसा माना जाता है कि ये जंगलों में हजारों साल तक ये जीवित रहता है और जो वृक्ष इतना विशाल जीवन जीने वाला हो तो आप समझ सकते हैं कि ये दूसरों को भी कितना जीवन देने वाला होगा। इसकी हर एक चीज़ बड़ी कामयाब है, बहुत गुणकारी है, बहुत फ़ायदेमंद है। आप देखेंगे तो इसकी ये छोटे से कल्ले हैं, ये देखो ये निकले हुए हैं और ये ऊपर से नीचे ज़मीन में घुसकर नया जीवन देते रहते हैं। और ये मोटा जो आप इसका तना देख रहे हैं, ये पुराना है जो कि जर्जर होते हुए भी और नए इसके जो कल्ले ज़मीन में घुसे हैं और घुसकर ये नई ताकत दे रहे हैं और ये हमेशा ऐसे ही अपने आप को ताकतवर बनाए रहता है। तो साथियों, वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इसमें बहुत सी ऐसी जानकारी आपको देने वाला हूं। कहीं स्किप ना करें, क्योंकि स्किप करने से जो मेरे द्वारा बताई हुई जानकारी है वो आप तक नहीं पहुंच पाएगी और फिर आप उस जानकारी से वंचित रहकर पूरा लाभ नहीं उठा पाएंगे। ये जो वट वृक्ष है इसको हिंदी में बर या बरगद कहते हैं, इसको बट भी कहा जाता है। और साथियों, इसको संस्कृत में बहुपाद या रक्त फल भी कहा जाता है। इसको अंग्रेजी में Banyan Tree कहते हैं। इसकी पहचान की बात करें तो साथियों, ये लगभग करीब 25 से 30 मीटर ऊंचा होता है और इसकी शाखाएं चारों तरफ फैली हुई होती हैं, जैसा जैसा कि आप देख रहे हैं। ये इसी का छोटा वृक्ष है और अभी मैंने जो पीछे दिखाया था वो इसका बड़ा विशाल रूप होता है। ये हर तरह की मिट्टी में उगाता है और इसकी जो तना है वो धूसर रंग का होता है, हल्के दूसरे रंग का और हल्का सफ़ेद रंग लिए हुए होता है। इसकी शाखाएं हल्के भूरे रंग की होती हैं और जो इसकी कोमल जटाएं हैं जो लटकती रहती है हवा में, वो आगे बढ़कर ज़मीन में घुस जाती हैं, वो लाल रंग की होती हैं और इसके जो पत्ते हैं वो आप देख रहे हैं वो बिल्कुल सरल होते हैं और एकांतर एक पत्ता होगा और बहुत ही सुंदर होता है और ये 10 से 15 से 20 सेंटीमीटर तक लंबा होता है और 5 से 10 सेंटीमीटर चौड़ा होता है और ये चमकीला पत्ता होता है। इसकी जो छोटी कोमल पत्ते होते हैं उनका रंग हल्का नारंगी रंग लिए हुए होता है और हल्का पीला रंग पीला रंग लिए हुए होता है। साथियों, इस वट वृक्ष के पत्ते से बनाई हुई पत्तल में खाना भी खाते थे पहले के लोग, जिसकी वजह से किसी भी तरह का रोग नहीं होता, क्योंकि ये शीतल होता है और ये गर्मी को कम करने वाला होता है। तो आज तो आज के युग में जो है हर तरह की प्लास्टिक की पत्तल, थर्माकोल के पत्तलें चालू हो गई हैं, जिसमें खाना खाया तो जाता है लेकिन औषधीय गुणों का लाभ नहीं मिलता। औषधीय लाभ पुराने समय में इसकी पत्तलों में खाने में मिलता था। साथियों, इसकी जो फल और फूल आते हैं वो लगभग जुलाई से और मार्च तक इस पर रहते हैं। इसके कच्चे फल हरे रंग के होते हैं और पकने के बाद वो फल लाल या गहरे लाल रंग के हो जाते हैं।
देखिए।
साथियों, ये इसके फल हो गए। ये स्वाद में बहुत मीठे लगते हैं और ये शीतल होते हैं इसके फल। और इनको ज़्यादातर अगर किसी एरिया में, किसी क्षेत्र में बंदर हैं तो वो इसको बड़ा दूर दूर तक खाने के लिए जाते हैं और ये फल बलवर्धक होते हैं, शुक्रवर्धक होते हैं और जिनके लिए जो पित्तज विकृति के होते हैं उनको ये समन करने वाला होता है। चलो साथियों, मैं अब इसके गुणधर्म की बात करता हूँ। तो ये बट वृक्ष जो होता है ये स्तंभक होता है, रक्त पित्त हर, यानी कि इसको जिनके खून में गर्मी रहती है उसको कम करने वाला, शुक्र स्तंभक जिनके लिए शुक्र क्षीणता होती है, शुक्राणुओं की कमी होती है उसको बढ़ाने वाला, गर्भाशय शोधक, किसी जो महिलाएं होती हैं उनके जो गर्भाशय में इन्फेक्शन हो जाता है या सूजन होती है उसको ठीक करने वाला, बल कारक, ये शरीर में बल भरने वाला, ताकत देने वाला होता है, शीतल, ये ठंडक देने वाला, कसाय, ये स्वाद में कसाय भी होता है और रुक्ष ये रूखा होता है। ये तृष्णा प्यास को कम करने वाला और रक्तपित्ती को नाश करने वाला, रक्तपित्त खून में जो गर्मी होती है उसको ठीक करने वाला। ये साथियों, इसके जो है लटकने वाली जटाएं होती हैं, कह सकते हैं वो श्वेत प्रदर, जिसको अंग्रेजी में लिकोरिया कहा जाता है, उसको ठीक करने में बहुत ही कामयाब होती हैं। और इसकी जो कफ पित्त शामक होता है, सर्दी और गर्मी को भी ठीक करने वाला होता है। ये व्रण रोपण होता है। व्रण रोपण यानी कोई घाव हो जाता है उसको ये बहुत जल्दी ठीक करने वाला होता है। आप जान ही रहे होंगे कि इसके गुण कितने हैं। ये रक्त शोधक है। रक्त शोधक चाहे वो खाज हो, खुजली हो, फोड़ा हो, फुंसी हो, उसको ठीक करने वाला। सोतहर, ये सूजन को ठीक करता है। किसी भी हिस्से में अगर सूजन हो तो ये बहुत जल्दी ठीक करने वाला होता है। साथियों, इसके जो फल होते हैं वो ठंडे होते हैं और बलकारक होते हैं। शुक्रवर्धक, जिनके लिए शुक्राणुओं की कमी होती है उसको बढ़ाने वाले होते हैं। और जैसे ही ए, किसी व्यक्ति के अंदर रति दौर्बल्य होता है, कह सकते हैं काम शक्ति उसकी कम हो, तो वो ही बढ़ाने में बहुत ही ये औषधीय गुण रखने वाला वृक्ष होता है। ये पित्तज प्रकृति जिनको होती है उसको ठीक करता है, चाहे वो गर्मी कितनी भी भयंकर हो, पेशाब में जलन होती हो या जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी रहती हो, वो ठीक करती है। अब इसके कुछ ऐसे अनुभूत फ़ायदे हैं जिनके बारे में मैं आपको अभी बताता हूँ। यदि किसी व्यक्ति के कानों में कोई फुंसी हो या फिर कान में दर्द रहता हो तो आपको करना क्या है, इस वड़ के पास जाइए और उसके थोड़ा सा दूध लीजिए। उस दूध को थोड़े से सरसों के तेल में मिलाकर आप देखेंगे कान के अंदर डालते ही कान की फुंसी ठीक हो जाती है। यदि किसी को नाक से बहुत ज़्यादा खून आता हो, जिसको नक्सीर कहते हैं, तब इस वट वृक्ष की आप छाल को ले आएँ। उस छाल को लगभग दो से तीन ग्राम लें और लस्सी के साथ पिलाने से इसके लिए नक्सीर, नाक से खून आना बिल्कुल ठीक हो जाता है। और जिनके लिए आ, कह सकते हैं कि अगर किसी के बाल जल्दी गिर जाते हों या बाल झड़ते हों, तब इसकी जो जटा हैं उनको और काले तिल को बराबर मात्रा में लेकर दोनों को पीस लें और पीस कर सिर पर करीब आधा पौन घंटा तक लगा रहने दें। उसके बाद में बालों को आराम से धो दीजिएगा और आप फिर ऊपर से एक काला भंगरा जो होता है, जिसको भृंगराज कहा जाता है, वो और साथ में नारियल की गिरी दोनों को मिलाकर पीस कर बालों में लगाएंगे तो बाल बहुत काले और लंबे होते हैं। अगर किसी के कंठमाला हो गई हो तो उसके लिए ऊपर इस बट के दूध को लगा दें और लगाने के बाद कंठमाला बिल्कुल ठीक हो जाती है। और अगर किसी के बहुत दिनों तक लगातार बैठकर काम करते हैं तो उनका खाना कम पचने लगता है, अग्निमांद हो जाता है।
जो लोग बहुत।
ऐसे लोगों के लिए कब्ज़ की समस्या होती है और ज़्यादा दिनों तक कब्ज़ की समस्या रहने से उनको बवासीर की समस्या हो जाती है। बवासीर भी, जिनको बवासीर में बहुत ज़्यादा खून होता है, मल के त्याग के टाइम बहुत ज़्यादा खून आता है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए इस वट के जो पत्ते हैं उन पत्तों को ले लो, जो छोटे-छोटे कोमल पत्ते हैं उनको लेकर लगभग 50 ग्राम पत्ते लो और उसमें 8 गुना जल में पीस लें, यानी कि 400 ग्राम जल के साथ पीस लें और इसको दिन में करीब 3-4 बार लगभग लगभग 50 ग्राम एक बार में इस्तेमाल करें तो आप देखेंगे कि देने से ही 2-3 दिन तक लगातार आप पिलाएंगे तो जो खून आना है वो बंद हो जाता है। और यदि किसी के मस्से हों तो इसके पके हुए पीले पत्तों को ला कर के जला दीजिए और जलाने के बाद में उसकी भस्म तैयार होगी। उस भस्म को अच्छे से बारीक करके आ, किसी शीशी में भर लें और जितनी भस्म है उतना ही शुद्ध सरसों का तेल जो घर का अपने कोलू का पिरा हुआ हो वो उसमें मिला लें और लगाने के बाद में लगाते रहने से आप देखेंगे कि जो मस्से हैं वो बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। यदि किसी के लिए बहुत ज़्यादा धात की समस्या है या वीर्य दोष होता है तो करना क्या होगा, इसकी ताज़ी छाल आप ले आएँ और लाने के बाद उसको बारीक चूर्ण कर लें और उस चूर्ण में बराबर खांड मिला लें और खांड मिलाकर लगभग पा-, पाँच से दस ग्राम की मात्रा ताज़े पानी के साथ लेने से या फिर यूँ कहें कि एक से डेढ़ चम्मच खाने से जो बार बार वीर्य निकलता है या उनको धात की समस्या है तो पूरी तरह ठीक हो जाता है। एक नुस्खा ये भी है कि इसकी एक बूंद दूध को और एक बतासे के अंदर किसी को खिलाएंगे और दूसरे दिन दूसरे बतासे तीस बतासे में दो बूंदें और तीसरे दिन बतासे में तीन बूंदें तीन बतासों में, और ऐसे लगातार 21 दिन तक दूध को बढ़ाते रहना है और बता बसा बतासे भी बढ़ाते रहना है। इस प्रकार से खिलाने से कितनी भी पुरानी जो स्वप्न दोष हो, बीर्य दोष हो या जो सेक्सुअल डिसऑर्डर हो, वो पूरी तरह ठीक होती है।